इस वीडियो में जानेंगे डायरेक्ट एंट्री से सीए कैसे बने। जैसे कि बच्चों आप लोगों को पता है सीए बनने के लिए आपको तीन लेवल का एग्जाम को क्लियर करना होता है। पहले लेवल को बोलते हैं सीए फाउंडेशन, सेकेंड लेवल को बोलते हैं CA Intermediate और आखिरी लेवल को बोलते हैं सीए फाइनल। जैसे ही सीए फाइनल का एग्जाम पास करते हो आप सीए बन जाओगे। लेकिन सीए में एंट्री लेने का दो रूट होता है। पहला होता है सीए फाउंडेशन रूट, यानी कि सीए फाउंडेशन में Registration कीजिए, वो एग्जाम को पास कीजिए, इसके बाद इंटरमीडिएट में जाइए। दूसरा होता है डायरेक्ट एंट्री, यानी कि सीए फाउंडेशन पास करने का जरूरत ही नहीं है, आप सीधा का सीधा डायरेक्ट एंट्री से CA Intermediate में एडमिशन बोलो Registration ले सकते हो। अगर आपका Graduation में 55% कॉमर्स बैकग्राउंड से, नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड से 60% मार्क्स है, then आप डायरेक्ट एंट्री से CA Intermediate में एडमिशन बोलो Registration करवा सकते हो। या दूसरा ऑप्शन होता है कि अगर आपका सीएमए का बोथ ग्रुप क्लियर है इंटरमीडिएट का, then आप डायरेक्ट एंट्री से एडमिशन ले सकते हो। या सीएस एग्जीक्यूटिव का बोथ ग्रुप क्लियर है, then आप डायरेक्ट एंट्री से एडमिशन ले सकते हो CA Intermediate में। और एक और ऑप्शन होता है क्या कि अगर आपका Graduation में फाइनल ईयर में हो तो प्रोविजनल भी Registration करवा सकते हो डायरेक्ट एंट्री पे। इस सब के बारे में पूरा डिटेल में जानेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं, आप सीए फाउंडेशन रूट से आप एडमिशन लेते हो यानी कि Registration करवाते हो तो फाउंडेशन पास करना होगा, उसके बाद इंटरमीडिएट में जाना होगा। मान लेते हैं आप फाउंडेशन पास नहीं कर पा रहे हो, आपका Graduation क्लियर हो गया या सीएस एग्जीक्यूटिव का बोथ ग्रुप क्लियर हुआ या सीएमए इंटरमीडिएट का बोथ ग्रुप क्लियर हुआ, तो आप चाहो तो सीधा CA Intermediate direct entry से एडमिशन यानी कि Registration करवा करके इंटरमीडिएट का पढ़ाई स्टार्ट कर सकते हो। देखो, जब न्यू कोर्स नहीं आया था तो पहले क्या होता था, जैसे ही डायरेक्ट एंट्री से एडमिशन लेते थे, यानी कि Registration एडमिशन में कंफ्यूज मत करना, Registration करवाते थे, उसके बाद Registration करने के जस्ट बाद आपको आईटीओसी करना होता था और नाइन मंथ का आर्टिकलशिप यानी कि प्रैक्टिकल ट्रेनिंग करना होता था, उसके बाद ही एग्जाम में इंटरमीडिएट के एग्जाम में अपीयर कर सकते थे डायरेक्ट एंट्री वाले। बट ध्यान से बातें को सुनते रहिएगा, जब से न्यू कोर्स आया है CA Intermediate में, चाहे आप फाउंडेशन रूट से यानी कि फाउंडेशन पास करके या इंटरमीडिएट डायरेक्ट एंट्री रूट से आप Registration करवाते हो, इसके बाद कोई भी आईटीओसी नहीं करना, नहीं नाइन मंथ का आर्टिकलशिप करना, सीधा का सीधा इंटरमीडिएट बोथ ग्रुप का Registration करवाओ। एग्जाम फॉर्म फिल करते समय आप ग्रुप वन का देना तो ग्रुप वन का दो, ग्रुप टू का देना तो ग्रुप टू का दो, बोथ का देना तो बोथ को दो। एग्जाम दीजिए, उसके बाद पास कीजिए, उसके बाद दो साल का आर्टिकलशिप, और आर्टिकलशिप स्टार्ट करने से पहले आपको आईटीओसी कंप्लीट करना पड़ेगा। देखो, सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है, न्यू स्कीम पे क्लिक करना है, यहाँ पे सिलेबस पे क्लिक करना है, इंटरमीडिएट पे क्लिक कर देना। यहाँ से आप लोग सिलेबस को डाउनलोड कर सकते हो। न्यू सिलेबस में ही एग्जाम हो रहा है आपका CA Intermediate का। ग्रुप वन में तीन पेपर, ग्रुप टू में भी तीन पेपर होता है। और यहाँ से आप अपना पीडीएफ में स्टडी मैट पे क्लिक करके, इंटरमीडिएट पे क्लिक करके तीनों स्टडी मैट, ग्रुप वन का भी स्टडी मैट, ग्रुप टू का भी स्टडी मैट, तीनों पेपर का पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड कर सकते हो जब तक आपके पास बुक अवेलेबल नहीं होता है। तो अब तक हम लोग क्या समझे, अगर मेरा Graduation या पोस्ट Graduation में 55% कॉमर्स बैकग्राउंड से, नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड में 60% है, then हम डायरेक्ट एंट्री से Registration करवा सकते हैं। Graduation में भी है 55% तो करवा सकते हैं।
या वहां पे नहीं है, CS में अगर हमको एग्जीक्यूटिव बोथ ग्रुप क्लियर है या सीएमए का बोथ ग्रुप क्लियर है तो किसी भी रूट से हम लोग डायरेक्ट एंट्री में जा सकते हैं। Registration फी का बात किया जाए तो अट्ठारह हजार है बोथ ग्रुप। तो क्या हमें जब बोथ ग्रुप का Registration करने के बाद बोथ ग्रुप का एग्जाम देना पड़ेगा? नहीं बच्चों, एग्जाम फॉर्म जो भी अटेम्प्ट में देना होगा उसका ओपन होता है, उस समय आपको चूज करने का ऑप्शन मिलेगा, ग्रुप वन का देना या ग्रुप टू का देना, बोथ का देना, टोटली आप पे डिपेंड करता है। जैसे कि बच्चों CA Intermediate का एग्जाम अब से साल में तीन बार होगा। कब कब होगा? जनवरी 25 में होगा, मई 25 में होगा, September 25 में होगा। जनवरी 25 Intermediate में Registration करने का आखिरी डेट एक मई 2024 था, यानी कि जनवरी 25 का Registration क्लोज हो चुका है। एग्जाम डेट का बात किया जाए तो जनवरी के फर्स्ट या सेकेंड वीक में एग्जाम स्टार्ट हो सकता है। एग्जाम फॉर्म नवंबर 2024 में स्टार्ट हो सकता है CA Intermediate January 25 का। अब बात कर लेते हैं CA Intermediate May 25। May 25 का Registration करने का आखिरी डेट एक September 2024 है, यानी कि डायरेक्ट एंट्री से अभी आप Registration एडमिशन ले सकते हो, एक September 2024 है। और रही बात एग्जाम डेट के बारे में तो मई के फर्स्ट वीक या नहीं तो सेकेंड वीक, मेरे हिसाब से फर्स्ट वीक में स्टार्ट हो सकता है। और हाँ, मार्च 2025 में एग्जाम फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो सकता है। और जैसे ही एग्जाम डेट और एग्जाम फॉर्म फिलिंग स्टार्ट होगा, सबसे पहले Chartered Studies अपडेट करेगा जनवरी 25 का भी, मई 25 का भी। और रही बात, अब बात कर लेते हैं September 24 में अगर आपको Intermediate का एग्जाम देना तो उसका Registration करने का आखिरी डेट, ध्यान से बातें को सुनते रहिएगा, एक जनवरी 2025 होगा। एक बार फिर से बोल रहे हैं, एक जनवरी 2025 होगा September 25 का, और September के फर्स्ट या सेकेंड वीक में एग्जाम स्टार्ट हो सकता है, और जुलाई 2025 में एग्जाम फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो सकता है। यानी कि जो भी अटेम्प्ट होता है ना, तो लगभग दो से अढ़ाई मंथ पहले ऑफिशियल डेट आता है कब से क्या होने वाला है, ये सब चीज अपडेट किया जाएगा Chartered Studies के द्वारा। मैंने बता दिया क्या होगा लास्ट डेट, आपके पास जब भी हो उस हिसाब से आपको जो भी अटेम्प्ट देना हो तो अटेम्प्ट दे सकते हो। डायरेक्ट एंट्री से आपके पास दो ऑप्शन होगा, एक तो फाउंडेशन कोर्स में आप Registration करवा चुके हो, बार बार फेल कर चुके हो, फेल कर रहे हो, और आपको डायरेक्ट एंट्री से आपका Graduation या CS या सीएमए किसी भी एक क्लियर हुआ है, उसके हिसाब से आप डायरेक्ट एंट्री में एडमिशन करना चाहते हो। मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है कैसे डायरेक्ट एंट्री से Registration करना, आपको एसएसपी पोर्टल पे लॉगिन करके डायरेक्ट एंट्री के थ्रू Registration करना पड़ेगा। लेकिन अभी तक आपने कभी भी सीए फाउंडेशन कोर्स में Registration ही नहीं किया और आपको डायरेक्ट एंट्री से एडमिशन लेना है, सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है, एसएसपी पोर्टल पे क्लिक करना है, फर्स्ट टाइम यूजर यहां पे क्लिक करना है। जो लोग ऑलरेडी सीए फाउंडेशन में Registration कर चुके हैं उनको डायरेक्ट एंट्री से जाना, तो उनको क्या करना होगा, एसएसपी पोर्टल पे लॉगिन करके उनको डायरेक्ट एंट्री से Registration करना पड़ेगा। जो लोग कभी Registration नहीं किए तो then वो फर्स्ट टाइम यूजर पे क्लिक करके वो लोग Registration कर सकते हैं। बाकी डायरेक्ट एंट्री के थ्रू कैसे Registration करना मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, प्लीज बच्चों उस वीडियो को देख लीजिएगा।
देखो बच्चों, अगर आपका मई 25 का अटेम्प्ट है, जनवरी 25 का या September 25 का, सारा news update, exam date, exam form date सबसे पहले Chartered Studies इन्फॉर्म करेगा। तो आप लोग चैनल पे नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और हाँ, अब बात कर लेते हैं प्रोविजनल, यानी कि जिनका Graduation क्लियर है या CMA क्लियर है बोथ ग्रुप इंटरमीडिएट का, या CS क्लियर है एग्जीक्यूटिव बोथ ग्रुप, तो उनको प्रोविजनल से मतलब ही नहीं है, सीधा Registration कर लीजिए। लेकिन जो लोग Graduation के फाइनल ईयर में है और वो लोग डायरेक्ट एंट्री से Registration करना चाहते हैं, फाइनल ईयर में दो तरीका हो सकता है, या तो आपका कॉलेज सेमेस्टर वाइज होगा, यूनिवर्सिटी जो भी बोलो, और या तो आपका ईयरली होगा। अगर आपका सेमेस्टर वाइज है, ध्यान से बातें को सुनते रहिएगा, लास्ट डेट जो है प्रोविजनल वाले का या नॉर्मल Registration का सेम होता है। फाइनल ईयर में हो, अगर आपका सेमेस्टर वाइज कॉलेज चल रहा है तो एक से फोर्थ सेमेस्टर तक का रिजल्ट ओरिजिनल है, अच्छी बात है। इंटरनेट वाला है तो कॉलेज प्रिंसिपल से अटेस्ट करवा लीजिएगा, या नहीं तो सीए से। अब क्वेश्चन नहीं पूछिएगा, नहीं अटेस्ट करवाए तो क्या होगा, रिजेक्ट हो जाएगा। ओरिजिनल रिजल्ट है एक से फोर्थ सेमेस्टर तक का, तो सबको सिंगल पीडीएफ करना है। इसके बाद फिफ्थ सेमेस्टर का एडमिट कार्ड, इस सबको सिंगल पीडीएफ करके अवेटेड रिजल्ट में अपडेट कर दो, आपका Registration कंफर्म हो जाएगा। इसके बाद क्या करना है, जो भी आपका अटेम्प्ट होगा उससे एडमिट कार्ड आपके एग्जाम से 15 दिन पहले रिलीज होता है और उससे 15 से 20 दिन पहले तक एग्जाम फॉर्म फिल कर सकते हो, लेकिन कम से कम 15 से 20 दिन पहले, यानी कि एग्जाम से एक से डेढ़ मंथ पहले, सिंपल सा बात इतना बता दो, आपको फाइनल ईयर का मार्कशीट अपडेट करना पड़ेगा एसएसपी पोर्टल पे। नहीं करोगे पूरा मार्कशीट पूरे सेमेस्टर का, आपका, आपका एडमिट कार्ड ही नहीं आएगा, तो आपका सीए का एडमिट कार्ड ही नहीं आएगा। तो बेटर है, क्यों नहीं आया? क्योंकि अरे भाई मेरे, हमको 55% है या नहीं है कैसे पता चलेगा? तो आपको अपडेट करना पड़ेगा ना। सिंपल सा बात है कि आपके एग्जाम से एक से डेढ़ मंथ पहले एग्जाम फॉर्म फिल कर लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, प्रोविजनल तौर पे फिल कर लेना, लेकिन एडमिट कार्ड रिलीज होने से पहले एक मंथ पहले आपको फाइनल ईयर का मार्कशीट अपडेट करना पड़ेगा सारे सेमेस्टर का। अगर आपका कॉलेज ईयरली है तो फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर का मार्कशीट और थर्ड ईयर का एडमिट कार्ड, तीनों को सिंगल पीडीएफ। अगर मार्कशीट ओरिजिनल है विदाउट अटेस्टेशन चल जाएगा, नहीं है इंटरनेट वाला है तो उसको अटेस्ट करवाना होगा कॉलेज प्रिंसिपल, या नहीं तो सीए से, सबको सिंगल पीडीएफ करके अपलोड कर दोगे। अवेटेड रिजल्ट वहां पे ऑप्शन शो करेगा कि रिजल्ट अपलोड करो या अवेटेड, तो जैसे ही अवेटेड में ऑप्शन सेलेक्ट करोगे देन सबको सिंगल पीडीएफ करके अपलोड कर दोगे, आपका Registration कंफर्म हो जाएगा। पढ़ाई स्टार्ट कर दीजिए। जैसे ही Registration कंफर्म होगा ना, पेमेंट करने के बाद 7 से 10 दिन वेट करना, Registration कंफर्म हो जाएगा। इसके बाद सीडीएस का मेल आ जाएगा, इसके बाद फ्री में बुक ऑर्डर कर लेना। बुक कैसे ऑर्डर करना मैंने वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या सर्च कर लोगे CA intermediate book order Chartered Studies आपको मिल जाएगा, बहुत सारा आपको सर्च करने आना चाहिए, तो फ्री में बुक ऑर्डर कर सकते हो। लेकिन एक और बात, मई 25 का Registration ओपन है और साथ में September 25 2025 में आपको जो अटेम्प्ट देना हो जिसके हिसाब से वो दे लीजिएगा। डाउट आना नहीं चाहिए क्या January 25 में कोई ऑप्शन है क्या, कोई ऑप्शन नहीं है।
अभी तक हम लोग क्या जाने कि डायरेक्ट एंट्री से कैसे सीए बने, ये चीज सीख रहे थे। तो मेन मेरा फोकस किस पे था कि आपको इंटरमीडिएट में एडमिशन करवा देने पे। तो हम लोग समझ गए कि इंटरमीडिएट में कैसे एडमिशन लेना होता है। उसके बाद आप लोग एग्जाम दोगे, एग्जाम पास करोगे, इंटरमीडिएट का आप सिंगल सिंगल दो या बोथ ग्रुप एक साथ दो, उसके बाद पास कर जाओ, इंटरमीडिएट पास करोगे। जैसे ही पास करोगे उसके बाद दो साल का आर्टिकलशिप करना होगा। आर्टिकलशिप स्टार्ट करने से पहले आपको आईटीओसी करना होगा। और जैसे ही CA intermediate both group pass करोगे उसका सीए फाइनल कोर्स में Registration करना होगा और उसके बाद ऑनलाइन सेल्फ पेस्ड मॉड्यूल आपको चार सेट कंप्लीट करना होगा। इसके बाद आपको ओ भाई अभी इतना डिटेल में नहीं जानते, आप CA Intermediate पे ध्यान दो। जब आप CA Intermediate पे अच्छे से आ जाओगे ना सीए फाइनल में बोथ ग्रुप क्लियर करके, तब तक आपको आइडिया हो जाएगा online online self paced module किसको कहते हैं। अभी आप Registration के बारे में सोच रहे हो और मैं आगे का बता दूं तो फिर आगे दिक्कत हो जाएगा, मैं टाइम टू टाइम अपडेट करता हूं, ठीक है। Online self paced module complete कर लोगे, साथ में आपको एडवांस आईसीआईटीडब्ल्यूएस भी कंप्लीट करना होगा। इसके बाद दो साल का आर्टिकलशिप जब कंप्लीट कर लोगे, सिक्स मंथ का स्टडी पीरियड, इसके बाद सीए फाइनल के एग्जाम में अपीयर करोगे, चाहे आप बोथ ग्रुप का एग्जाम दो या सिंगल ग्रुप का एग्जाम दो, सीए फाइनल का एग्जाम क्लियर करोगे, आप सीए बन जाओगे, सिंपल सा बात है। लेकिन ये जो प्रोसेस होगा ना, थोड़ा जर्नी लंबा है, तो क्या आपका साथ तो हम निभाने वाले हैं। चैनल पे आप नए हो क्या, प्लीज आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन बेल दबा सकते हो। प्लीज बच्चों सब्सक्राइब कर दो। अगर आपको सीए बनना है तो आंख बंद करके सब्सक्राइब करो Chartered Studies को, ताकि सीए रिलेटेड एक भी न्यूज अपडेट मिस ना हो पाए। और मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। और मुझसे बातें करना चाहते हो तो मुझे मैसेज कर सकते हो Chartered Studies के इंस्टाग्राम।